अस्सलामुअलैकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं जी आप सब? I hope आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी अभी है जी मॉर्निंग का टाइम है और उठते साथ जो है ना मैं लेती हूँ एक एप्पल लेती हूँ, क्योंकि मैंने आप लोगों को लास्ट व्लॉग में बताया था कि आजकल जो हूँ ना मैं Diet start कर रही हूँ। तो बस उठते साथ जो है ना प्री ब्रेकफास्ट में जो है ना मैं एक एप्पल ले लेती हूँ। बस एप्पल कटर से जो है ना मैंने एप्पल कट कर लिया था। एप्पल कटर से बहुत ईजी हो जाता है। और एप्पल कटर मुझे किसी ने पूछा था आप ही कहाँ से मिलेगा, ये बहुत ईजीली मिल जाएगा, आप लोग कहीं से भी ले लें। अब तो एप्पल कटर आ मतलब कि कहीं से भी आप लोग ले सकते हैं, जहाँ वन डॉलर से भी मिल जाएगा और भी कहीं से मिल जाएगा, दराज से भी मिल जाएगा। ये बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, डेढ़ दो सौ का ही आता है, इससे ज़्यादा नहीं है। इससे ये खैर इसके ब्लेड जो है ना काफ़ी शार्प होते हैं, एप्पल जो है ना ईजिली कट हो जाता है ना। तो बस जो है ना प्री ब्रेकफास्ट में जो है ना वो मैंने एप्पल ले लिया था। उसके बाद जो है ना ब्रेकफास्ट में मैं क्या खाती हूँ मैं आपको आगे जाके वो भी बताऊँगी। और बस जो है ना अभी मम्मा लेके आई हुई थी लहसुन और अदरक लेके आई हुई थी, इसका मैंने कहा पेस्ट भी बना के रख देती हूँ। मम्मा ने लहसुन भी सारा जो है ना रात में छील दिया था और अदरक भी छील दिया था। और अदरक जो है ना वो आजकल बहुत ज़्यादा महंगा हुआ हुआ है। और मम्मा आगे यही बता रही थी, कहती हैं कि फिफ्टीन हंड्रेड जो है ना किलो था, फिफ्टीन हंड्रेड पीस किलो था। और ना हम लोग ये कि अदरक जो है ना यूज़ भी थोड़ा सा ज़्यादा करते हैं, मतलब कि लहसुन कुछ लोग डबल होता है लहसुन और थोड़ा सा जो है ना वो अदरक यूज़ करते हैं। हम लोग जो है ना मतलब कि अगर किलो लहसुन है ना तो किलो ही अदरक यूज़ करते हैं, इक्वल क्वांटिटी रखते हैं। आप लोग देख रहे हैं एक किलो जो है ना ये अदरक था और किलो ही जो है ना, बल्कि किलो से कम जो है ना वो लहसुन था। तो बस जो है ना इसको मैं अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी। और लहसुन जो है ना वो हम लोग पील ऑफ वाला नहीं लेते हैं, खुद ही से पील ऑफ करते हैं। मम्मा ने ही दोनों चीज़ें जो है ना वो छील के रख दी थी, फ्रिज में रख दी थी रात में, तो सुबह भी मैं इसको वॉश कर रही थी। और मैं जो है ना इसको बास्केट में डाल के वॉश नहीं करती हूँ, मैं इसको इसी तरह से जो है ना वॉश करती हूँ। देखा आप लोगों ने नीचे कितनी मट्टी भी बैठी हुई थी और कुछ छिलके वगैरह होते हैं वो जो बास्केट में होते हैं ना वो नीचे नहीं निकलते हैं, लेकिन ये अगर हम लोग इस तरह किसी बाउल में डाल के करते हैं ना तो वो सारी मट्टी नीचे बैठ जाती है, छिलके ऊपर आ जाते हैं, तो बड़े अच्छे से वॉश हो जाता है। तो मैं तो हमेशा इसी तरह से वॉश करती हूँ। आप लोग मुझे कहते हैं आप ही आप सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा वॉश करती हैं, उसके सारे न्यूट्रिएंट ख़त्म कर देती हैं। तो यार अब गंदी चीज़ थोड़ा ही खानी है, न्यूट्रिएंट के चक्कर में गंदी चीज़ खा लें तो फिर ये है कि मैं ज़रा अच्छी तरह से वॉश करती हूँ। मैं ज़रा बड़ी वहमी सी हूँ, मैं हर चीज़ को इसी तरह वॉश करती हूँ। कोई भी चीज़ हो ना, सफाई हो कुछ भी हो, मुझे ये है कि हर चीज़ मुझे परफेक्ट मिलनी चाहिए। सफाई है, बर्तन है, कुछ भी है ना, हर चीज़ परफेक्टली होनी चाहिए ना। अगर काम कर रहे हो तो फिर दिल से कर लो, अच्छे तरीके से कर लो। तो बस ये मेरा ये वाला जो है ना वो माइंड होता है कि अगर काम तो हम लोग कर रहे हैं तो अगर अच्छे तरीके से कर लें, साफ़ सुथरे तरीके से कर लें तो वो ज़्यादा बेटर है ना। वरना मेरे माइंड में एक ही बात चल रही होती है कि इसको मैंने इस तरह वॉश नहीं किया था, इस तरह वॉश नहीं किया, पता नहीं क्यों मेरे माइंड में ऐसी बहुत सी चीज़ें चल रही होती हैं ना, इसलिए मैं फिर अच्छी तरह से वॉश कर लेती हूँ।
बस अच्छी तरह मैंने तीन चार जो है ना मैंने इसको पानी वॉश किया था और तीन चार पानी वॉश करने के बाद जो है ना मैंने इसका पेस्ट बना लिया था। अच्छी तरह से ड्राई किया था पहले तो। ड्राई करने के बाद मैंने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड किया और वन वन टेबल स्पून जो है ना मैंने मतलब कि हर बैच में जो है ना one one table spoon oil add किया था। और बस जो है ना मैं इसका पेस्ट बना लूँगी और ये दो जो है ना मेरे पास पिज़्ज़ा सॉस वाले जार्स पड़े हुए थे, इनको मैंने अच्छी तरह से वॉश करके स्टेलाइज कर लिया था और अब जो है ना मैंने इन दोनों को जो है ना फिल कर लिया था। ये दोनों जो है ना मैं रखूँगी, फ्रिज में रखूँगी। और जो है ना फ्रीज़ भी की थी, आगे जाके मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। साथ ही मैंने कहा घंटा हो गया था और एप्पल खाने के एक घंटे बाद जो है ना मैं ब्रेकफास्ट करती हूँ और ब्रेकफास्ट में जो है ना मैं दो एग ले लेती हूँ और एक हाफ़ कप जो है ना मैं ग्रीन टी का ले लेती हूँ। तो खैर जी ना मैं एग खाती थी ना मैं ग्रीन टी पीती हूँ, लेकिन फिर कभी कभी आपको पता है ना मजबूरी में कोई चीज़ें करनी पड़ती हैं। तो सबसे पहले उठते साथ जब भी मैं उठती हूँ ना, दस बजे उठूँ, ग्यारह बजे उठूँ, तो मैं एक एप्पल जो है ना वो ले लेती हूँ। और मेरी इस तरह से ना रूटीन भी अच्छी होगी, क्योंकि पहले आपको पता है मैं ब्रेकफास्ट ही नहीं करती थी, वो रूटीन भी बहुत ज़्यादा जो है ना अनहेल्दी सी थी। तो एप्पल खा लेती हूँ। एप्पल के एक घंटे के बाद जो है ना एक एक घंटे के बाद जो है ना मैं ग्रीन टी ले लेती हूँ और साथ जो है ना दो बॉयल एग ले लेती हूँ। उसके ऊपर जो है ना थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करके थोड़ा सा जो है ना आ, काली मिर्च ब्लैक पेपर जो है ना उसको स्प्रिंकल कर लेती हूँ और इस तरह से जो है ना ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ। और फिर आराम से बैठ के जो है ना ये कर लेती हूँ। ये है कि एक घंटा जब मैं एप्पल खा लेती हूँ उसके बाद एक घंटे में ही होते हैं मेरा किचन वगैरह मैं समेट लेती हूँ और जो काम करने वाले होते हैं वो कर लेती हूँ। उसके बाद फिर मैं ब्रेकफास्ट ये वाला रेडी करती हूँ और फिर मैं आराम से सुकून से बैठ के खाती हूँ। क्योंकि पहले तो मुझे ये होता था अगर मैं कुछ खाऊँ भी ना तो मुझे ये होता था जल्दी जल्दी से खा लो और जल्दी जल्दी से जो है ना फिर से काम में लग जाओ। लेकिन अब मैंने ऐसी रूटीन बनाई है, एप्पल खाती हूँ एक घंटे के बाद जो है ना मैं एग और ग्रीन टी बनाती हूँ। फिर मैं आराम से पाँच दस मिनट मतलब कि अपने लिए टाइम पंद्रह मिनट निकाल के सुकून से ब्रेकफास्ट करती हूँ। माइंड में टेंशन नहीं रखती कि ये करना है ये करना है, सुकून से जो ना बैठ के सुकून से जो ना खाती हूँ, आराम आराम से जो है ना रिलैक्स करके। तो इस तरह से दो एग बॉयल कर लेती हूँ, लेकिन ये कि दो एग मैं नहीं खाती हूँ, कभी कभी बीच में से हाफ ज़ैनब को दे देती हूँ, एक दे देती हूँ, जितना ज़ैनब बीच में खा लेना थोड़ा बहुत जितना भी खा ले उसको दे देती हूँ, बाकी जो है ना मैं खा लेती हूँ। दो ही बॉयल करती हूँ तो उसमें से थोड़ा सा ज़ैनब को बिल्कुल थोड़ा सा कभी खा लेती कभी नहीं खाती है ना। तो बस जी ये खाती हूँ। और साथ ही जो है ना ये देखें जी मैंने दो जार्स भी इसके Ginger garlic के भर लिए थे और एक जो है ना ये मेरी आइस क्यूब जो है ना ये भी फिल हो गई थी। तो ये है कि अब दो माह जो है ना वो इजीली गुजर जाएंगे और अभी मेरा एक और जो है ना ये वाला जार फिल हो गया था, तो दो माह इजीली गुजर जाएंगे। अगर मैं ये आइस क्यूब्स वाली ट्रे बनाती हूँ ना तो एक माह इजीली गुजर जाता है, लेकिन अब माशाल्लाह माशाल्लाह ज़्यादा बना लिया था, ये है कि दो माह इजीली गुजर जाएंगे। अब ये जो क्यूब्स वाले हैं ना ये आइस ट्रे वाले, इसको तो मैं फ्रीज़र में रखूँगी, फ्रीज़ कर दूँगी। और जो है ना ये अभी फ्रीज़ नहीं हुए हुए, मैं आपको दिखा रही थी कि मैंने इसी तरह से थिक थिक पेस्ट बनाती हूँ, मैं लिक्विड ही पानी वाला पेस्ट नहीं बनाती हूँ, बहुत कम पानी और ऑयल डाल के जो है ना इसको मिक्स करती हूँ।
इसको फ्रीज़ कर दूंगी और ये जो तीनों जार है ना, इसको मैं फ्रिज में रख लूँगी। इसमें हाफ टी स्पून ना आप लोग सिरका ऐड कर लीजिएगा ताकि ख़राब ना हो, ग्रीन ना हो। तो ये तीनों जो है ना मैं फ्रिज में रख लूँगी, पहले ये यूज़ करूँगी, उसके बाद ये जो है ना फ्रीज़र वाला यूज़ करूँगी। अब आप लोग कहेंगे आप ये बाज़ार से भी ले सकती थी, इतनी आपने मेहनत की है, तो बाज़ार वाला यार वो फ्रेश भी नहीं होता है, पता नहीं कब कब का बना होता है। खैर हमारा, हम लोगों ने तो पता है ना घर में खुद बनाया, साफ़ सुथरे तरीके से बनाया, तो बाज़ार वाला मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और इसलिए हम लोगों ने घर बनाया। अगर ये फिफ्टीन हंड्रेड की अदरक थी और I think so five six hundred का लहसुन होगा, लहसुन का मुझे नहीं पता, लेकिन ये कि टू थाउजेंड में जो है ना हमारे तीन जार बन गए थे और एक आइस क्यूब की ट्रे बन गई थी जो फ्रीज़र में रखी जाएगी। तो कितनी मतलब कि बहुत ज़्यादा जो है ना खाना बनाने में ईजी हो जाता है, बस निकाला और कर लिया, क्योंकि Ginger garlic जो है ना इसका पेस्ट बनाना बहुत मुश्किल काम है, इसलिए ये जो है ना बहुत इजी हो गया। इसको बना के रख लेना तो जान का सुख हो जाता है, निकाला और जो है ना खाना बना ली। मैं सोच रही थी टमाटो प्यूरी भी बना के रख लूँ और जो है ना मिर्चों का पेस्ट भी बना के रख लूँ, बहुत फिर ईजी हो जाता है खाना बनाना। मैंने रमज़ान में, और रमज़ान में I think so ये रमज़ान के बाद मैंने ना टमाटो प्यूरी बना के रखी थी, उससे भी बहुत ईजी हो जाता है। खैर जिसके बाद ये भी है, दोपहर को मैंने फिर जो है ना एक रोटी खाती हूँ, बिल्कुल छोटे वाले जो साइज़ की रोटी होती है ना, बहुत छोटे साइज़ की वो वाली रोटी, और बिल्कुल थोड़ा सा सालन विदाउट ऑयल, बस सैलड वगैरह नहीं लेती हूँ दोपहर में। मतलब कि जब मैं ग्रीन टी और एग खाती हूँ ना, उसके तकरीबन दो ढाई तीन घंटे के बाद जो है ना मैं रोटी लेती हूँ और एक बिल्कुल छोटा सा फुल्का और साथ थोड़ा सा सालन ले लेती हूँ और एक गिलास जो है ना मैं पहले पानी पीती हूँ, और इस तरह से ना पेट बहुत फुल हो जाता है। बस ये रोटी खाती हूँ, उसके बाद जो है ना आ, उसके बाद मैं कोई भी इतना ख़ास कुछ नहीं लेती हूँ और बड़ी मतलब कि हेल्दी सी Diet है, इसमें बहुत ज़्यादा वीकनेस भी नहीं होती है, हेल्दी वाली कर रही हूँ। और फिर खाना खाने के एक घंटे बाद जो है ना मैं वॉक करती हूँ, तकरीबन जो है ना आधा घंटा मैं वॉक करती हूँ, ठीक है जी। आधा घंटा मतलब कि सही वॉक जो है ना आप लोगों ने करनी है, और फिर ही जो है ना वेट कम होता है। मतलब कि अगर आप लोग Diet कंट्रोल करते हैं और वॉक करते हैं ना तो इंशाल्लाह आप लोग का वेट जो है ना वो कम होगा ही होगा। तो बस ये शाम में जो है ना फिर मैं थोड़ी देर वॉक कर लेती हूँ, तकरीबन आधा घंटा। जब मैं ट्यूशन ज़ैनब को छोड़ के आती हूँ ना, फिर मैं आधा घंटा जो है ना वॉक कर लेती हूँ, बस जी वॉक करती हूँ। और उसके बाद जो है ना शाम में जो है ना तकरीबन छः बजे तक जो है ना शाम से पहले जो है ना थोड़ा सा सैलड ले लेती हूँ, जिसमें जो है ना दो खीरे ले लेती हूँ और एक जो है ना गाजर ले लेती हूँ, वो खा लेती हूँ। और फिर जो है ना रात में डिनर में जो है ना बिल्कुल थोड़ा सा ना थोड़ा सा कुछ भी ले लेती हूँ, मतलब कि दो कबाब ले लें बिल्कुल कम ऑयल में फ्राई किए हुए। अगर चावल बने हैं तो तकरीबन जो है ना टेन जो है ना स्पून, छोटे छोटे जो टी स्पून होते हैं वो राइस के ले लें। अगर चिकन बना हुआ तो चिकन की दो बोटियाँ खा लें। और अगर बहुत ज़्यादा वीकनेस होती है तो थोड़ी सी रोटी खा लें, मतलब कि वन फोर्थ जो रोटी होती है ना, बिल्कुल रोटी का जो चौथा हिस्सा होता है वो खा लें। और खाना हम लोगों ने आठ बजे से पहले पहले आठ बजे से पहले पहले जो है ना आ, वो रोटी खा लेती हूँ। और फिर ये है कि उसके आधे एक घंटे के बाद फिर ग्रीन टी ले लेती हूँ। और कोई जंक फूड नहीं खा रही, कोई भी जो है ना बाहर की चीज़, कोई चिप्स, कुछ भी मीठा, ऐसे कोई भी चीज़ नहीं खा रही, बड़ी हेल्दी सी है। इसमें रोटी भी खा रही हूँ, दोपहर के टाइम में रोटी भी खा लेती हूँ, ये है कि फुलफिल भी हो जाता है, एनर्जी भी रहती है, फ्रूट्स में एप्पल भी है, तो इस तरह से बहुत फुलफिलिंग जो है ना वो हो जाती है। शाम में वेजिटेबल्स भी हैं, तो सब चीज़ें जो है ना वो मतलब कि वो हो रही है, मैनेज हो रही है। तो मैंने कहा आप लोगों के साथ अपनी Diet routine जो है ना वो शेयर कर देती हूँ। बाकी आप लोग सारी मेरी रूटीन देखते गए थे। आज इतनी कोई ख़ास रूटीन नहीं थी, बस सिंपल सी रूटीन थी। आजकल Diet कर रही हूँ तो कोई इतना ज़्यादा जो है ना रेसिपीज़ भी नहीं बना रही हूँ। फिर आपको पता ना रेसिपीज़ कोई ऐसी चीज़ बना लो फिर जो है ना फिर इंसान खा ही लेता है थोड़ी बहुत। तो आजकल मैं थोड़ा सा अवॉइड भी कर रही हूँ, इसलिए मेरी कोई रेसिपीज़ नहीं आ रही। इंशाल्लाह शेयर करूँगी, आगे करूँगी। आजकल बस पता नहीं क्यों सुस्ती सी हुई हुई है ना। और बस यहाँ पे जो है ना फिर मैंने ज़ैनब के जो फीडर है ना इनको मैंने कर लिया था। आ, इसको जो है ना मैं वीक में एक बार जो है ना बॉयल लाजमी करती हूँ। तो बस इनको जो है ना फिर मैंने बॉयल कर लिया था। तकरीबन इनको ना तीन चार मिनट के लिए बॉयल दे के ना फिर आधे पौने घंटे के लिए ना गर्म पानी में सोख रहने देती हूँ। इस तरह से ये कि फीडर बहुत अच्छे से जो है ना वो क्लीन हो जाते हैं, क्योंकि जो हम लोग ये फ्रेश मिल्क लेते हैं ना ये बहुत ज़्यादा ऑयली सा होता है। और मैंने हालांकि पहले फीडर को वॉश करके फिर मैंने बॉयल किया था, फिर भी आप लोगों ने देखा कितना ज़्यादा जो है ना अजीब सा निकला था। अब फिर मैं अच्छी तरह से वॉश करूँगी। वीक में एक बार जो है ना वो मैं लाजमी वॉश कर देती हूँ। इसे ये कि बहुत क्लीन से हो जाते हैं, साफ़ सुथरे हो जाते हैं। इस तरह से बच्चे का पेट वगैरह जो है ना वो ख़राब नहीं होता। अल्लाह का शुक्र है मैंने ज़ैनब को कभी सौंफ वाला पानी नहीं दिया था, जब छोटी भी तब भी नहीं दिया था। बस इसी तरह से केयर करती हूँ कि सफाई का थोड़ा सा ज़्यादा ख्याल रखती हूँ ना कि हर चीज़ में सफाई होनी चाहिए। बस इसी तरह मैंने इसके फीडर्स जो है ना वो वॉश अच्छी तरह से कर लिए थे और वॉश करके अच्छी तरह से जो है इनको मैं ड्राई कर लूँगी और ये बड़े अच्छे से जो है ना फिर इस तरह से क्लीन हो जाते हैं। और बस ये आज की मेरी रूटीन भी यही थी। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंशाल्लाह मिलूँगी नेक्स्ट ब्लॉग में अच्छी सी रेसिपी के साथ। इंशाल्लाह इंशाल्लाह दुआ कीजिएगा, मुझे मोटिवेशन दीजिएगा। और जी अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।